जय श्री राम। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि शनि मकर राशि में प्रवेश करने जा रहे हैं जनवरी के अंतिम सप्ताह में 2020 में। आ, अपनी राशि में शनि का वापस आना ये लगभग 26 साल बाद हो रहा है। इसका क्या फल हमारे ऊपर होगा, आपकी लाइफ पर होगा, आइए आज इसी बारे में जानते हैं। आइए पहले तो देखते हैं कि गोचर देखना कैसे चाहिए। मैं कई बार अपने अलग-अलग वीडियोस में बताता रहता हूँ कि गोचर देखने के लिए अलग-अलग टेक्निक्स होती है। आ, कुछ लोगों को मैंने करते देखा है कि वो लगन और चंद्र राशि दोनों से एक जैसा फल ही बताते हैं कि अगर आपका लग्न मेष है तो भी यही फल होगा और आपकी राशि मेष है तो भी यही फल होगा। आ, पर शास्त्र ऐसा नहीं कहते। वो क्या कहते हैं मैं अभी आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले तो ये कि जन्म राशि के अनुसार देखना चाहिए, आपकी कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में है या आपका जो बोलता नाम है, जिनकी जन्म राशि जिन लोगों को नहीं मालूम, तो उन राशि के आधार पर शनि के गोचर का क्या प्रभाव होगा वो मैं आपके सामने आज रखूंगा। दूसरा, अगर आपका लग्न जो है उसके अनुसार आपके ऊपर क्या असर पड़ेगा मैं वो बताऊंगा। इस बारे में ना मैं आपको बताऊं, फल दीपिका में अष्टक वर्ग अध्याय में बताया गया है। एक छोटा सा एग्जाम्पल मैं आपको देता हूं कि अगर चंद्रमा से जब भी तीसरे, छठे या ग्यारहवें में शनि जाता है तो वो शुभ फलदायक है। मैं रिपीट करूंगा, चंद्रमा से जब भी तीसरे, छठे या ग्यारहवें शनि का गोचर होगा वो लाभदायक है। और जब लग्न की बात आती है तो ये कहा जाता है कि जब लग्न के ऊपर से लग्न से चौथे में और तीसरे, छठे, ग्यारहवें में शनि का गोचर होगा तो फायदा होगा। फर्क समझिएगा, यदि आपकी राशि के ऊपर से शनि का गोचर होता है तो उसे हम साढ़े साती कहते हैं, जबकि शास्त्रों में बताया गया लग्न के ऊपर से शनि का गोचर लाभदायक है, ना कि नुकसान देने वाला। इसी तरह से चंद्रमा से चौथे घर में जब शनि का गोचर आता है तो उसे ढैया कहा जाता है और उसे बुरा माना जाता है। वहीं लग्न से चौथे घर में शनि का गोचर शुभदायक है, ऐसा मैं नहीं कहता। अगर आप फल दीपिका पढ़े तो मंत्रेश्वर जी ने उसमें बताया है। इसके अलावा और भी जितनी भी बड़ी किताबें हैं, बृहत पराशर होरा शास्त्र हो या जिसमें भी अष्टक वर्ग का वर्णन आता है, उसमें इस बारे में बताया गया। तो इसलिए दोनों को एक तरह नहीं देखना चाहिए। ये मेथड पूरी तरह सही नहीं है कि लग्न जैसा ही है वैसे ही राशि का फल लगा लो, वो चीज़ यहाँ नहीं आती। तीसरा, नक्षत्र के आधार पर आपका नक्षत्र क्या है ये बहुत महत्वपूर्ण होता है किसी भी ग्रह के गोचर को देखने के लिए। तो आ, आपको उसके बारे में भी बताया जाएगा कि आपका अगर नक्षत्र आपको पता है तो उसके आधार पर ये शनि का गोचर कैसा है। इसके अलावा जन्म कुंडली में शनि कहाँ है, वहां से आज कहाँ आया, वो भी आ, बहुत महत्वपूर्ण होता है। तो इन चार मेन फैक्टर पर हम इस वीडियो में बात करेंगे आ, कि भाई कैसे हम इनको अलग-अलग करके देख सकते हैं, उसका कुल मिलाकर रिजल्ट आपके ऊपर क्या रहेगा।
आगे बढ़ने से पहले मैं ये भी बता दूं कि आ, कुछ चीज़ों का असर गोचर पर अवश्य पड़ता है। वो क्या है? पहला ये कि आपकी जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति कैसी है। अगर जन्म कुंडली में ग्रहों की स्थिति खराब है तो गोचर का असर ज्यादा प्रतिकूल होता है। उदाहरण के लिए अगर मान लीजिए आपका चंद्रमा कमजोर है, आपका चंद्रमा गंडमूल नक्षत्र में है, आपका चंद्रमा अमावस्या के पास है, तब अगर आपके ऊपर साढ़े साती या आ, कोई और क्रूर ग्रह का गोचर आए तो आप पर ज्यादा असर होगा। लेकिन अगर आपकी पत्रिका में चंद्रमा बली है तो ऐसे गोचर का ज्यादा कुप्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ता। अगर ऐसा नहीं होता तो जितना भी हमारी दुनिया में 12% जो भी you know sector होता, सेगमेंट होता पॉपुलेशन का, वो एक जैसा पीड़ित हो जाता होता, जो कि एक्चुअली नहीं होता, राइट। वो इसीलिए नहीं होता कि कुंडली में ग्रहों की स्थिति अलग अलग है। दूसरा, वर्तमान दशा आपकी क्या चल रही है। अगर वर्तमान दशा आपको बहुत अनुकूल परिणाम देने वाली है, ऐसे में गोचर अगर प्रतिकूल भी है तो बहुत नकारात्मक परिणाम नहीं दे सकता। इसके अलावा बाकी ग्रहों का गोचर आजकल कैसा चल रहा है उसको भी देखा जाता है। मेरा कहने का मतलब ये है कि जो मैं अब आगे बोलने वाला हूं उन पर इन तीन चीजों का बहुत असर आता है। तो जब भी अपनी पत्रिका पर लगाएं तो इन तीनों को भी पहले जांच लें, उसके बाद देखें कि रिजल्ट कितना ज्यादा कितना कम आ रहा है। क्योंकि अगर ये चीजें आपने छोड़ दी और सीधा जो कही हुई बातों के ऊपर अगर आप असर देखने जाएंगे तो उसका परिणाम आपको कम मिलता हुआ प्रतीत होगा। तो आरंभ करते हैं राशि के हिसाब से कि अगर आपकी राशि, आपकी कुंडली में चंद्रमा अगर you know अलग-अलग राशियों में बैठा है तो उसका क्या फल है, और अगर आपका नाम अक्षर उससे जुड़ा है तो उसका क्या फल है। इसको मैंने तीन ग्रुप में डिवाइड किया है। आ, किन राशियों के लिए शुभ फलदायक होने वाला है शनि में, शनि का मकर में गोचर, किन राशियों के लिए अशुभ होने वाला है और किन राशियों के लिए ये मध्यम दर्जे का रहेगा। तो आरंभ करते हैं शुभ फलदायक राशियों से। देखिए, वृश्चिक राशि के लिए ये गोचर बेहद लाभकारी है। जैसे ही मकर में शनि आएगा उनको शुभ परिणाम उनके लिए दिखते हैं कुंडली में कि उनको फायदा होने वाला है। इसके अलावा अगर आपकी सिंह राशि है तो भी आपके लिए लाभदायक है, क्योंकि जो कंटक शनि आपका अभी तक चल रहा था पिछले ढाई साल से वो खत्म हो रहा है। आपके छठे, आपकी राशि से छठे घर में शनि का गोचर आ रहा है। क्रूर ग्रह का गोचर छठे राशि में जन्म राशि से अच्छा माना जाता है। इसके अलावा मीन राशि के लिए गोचर बहुत लाभदायक है, आर्थिक दृष्टिकोण से भी, और तरक्की मिलने के योग है। तो इन तीन राशियों के लिए ये आने वाला गोचर बहुत फायदेमंद रहने वाला है। इसके अलावा अब बात करते हैं कि इनके लिए अशुभ होने वाला है। अशुभ फलदायक राशियों में सबसे पहले धनु है, उनकी साढ़े साती चल ही रही है।
यहाँ पर मैं ये भी कहूँगा कि ये पहले से ही थोड़ा सफर कर रहे थे, तो अभी कुछ ऐसा नहीं होने वाला कि इस गोचर का और नकारात्मक प्रभाव इन पे बढ़ेगा, लेकिन आर्थिक दृष्टिकोण से हम कह सकते हैं कुछ स्थिति इनकी कमजोर होने वाली। मिथुन राशि, इनके लिए भी जो परिणाम है बहुत ज्यादा शुभ नहीं होने वाला। शनि का गोचर जिस तरह से इनके अष्टम में आया है चंद्र राशि से, तो ढैया आरंभ हो गई है इनकी, उसको हम देखेंगे। इसके अलावा कन्या राशि के लिए भी कमोबेश यही स्थिति है और इसको कंटक शनि कहते हैं जब पंचम भाव में शनि का गोचर हो तो। इसके अलावा तुला के लिए भी ढैया चालू हुई है। यहाँ ये सब दिखाने के बावजूद मुझे ये कहना होगा कि इन पर क्या-क्या असर पड़ेगा, इसको भी हम एलोबरेट करेंगे। एक वीडियो अलग से इन राशियों पे क्या अशुभ प्रभाव रहेंगे उस पर मैं बनाऊंगा कि ज्यादा घबराने की आवश्यकता नहीं है कि इन राशियों वालों को किन-किन बातों का ध्यान रखना है वो हम आगे डिस्कस करेंगे। इसके अलावा मध्यम फल किन राशियों को मिलेगा, मेष है, वृषभ है, कर्क है, मकर है। मकर की साढ़े साती चल रही है लेकिन फिर भी हमें ये कहना होगा, और कुंभ है, इनके लिए मध्यम फलदायक होगा ये गोचर जो अब शनि का होने वाला है। अब बात करते हैं लग्न से। देखिए दोस्तों, जब आपको आपके लग्न के बारे में पता हो और वहां से गोचर देखना हो तो भावों की महत्ता बढ़ जाती है कि आपकी पत्रिका में शनि किन भावों का स्वामी है और कुंडली में वो किन भावों को प्रभावित कर रहा है। उसी के आधार पर मैं अब आपके सामने फल रख रहा हूँ। मेष लग्न की कुंडली कुछ इस प्रकार नजर आती है। जिन लोगों को ज्योतिष की समझ कम है उनको मैं कहूंगा अपनी पत्रिका खोलें और लग्न में ये जिस भाव पर अभी मैं कर्सर मूव कर रहा हूँ इसमें देखिए नंबर क्या लिखा है। अगर एक नंबर है तो अभी हम आपके बारे में बात करने वाले हैं। शनि यहाँ पर कर्म भाव में आ रहा है। आ, कर्मेश की कर्म भाव में वापसी कार्य क्षेत्र के लिए अच्छा है, व्यक्ति को मेहनती बनाएगी। साथ ही साथ यहाँ पर अगर आप ध्यान दें, हमें ये नहीं भूलना चाहिए कि शनि एक क्रूर ग्रह है, विरक्ति का ग्रह है। ऐसे में क्रूर ग्रह शनि कुंडली के चौथे घर को देख रहा है, चौथे से चौथे यानी सप्तम भाव को देख रहा है। आ, ये दोनों ही भाव गृहस्थ जीवन के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। वहां पे शनि जैसे विरक्त ग्रह की दृष्टि आना पारिवारिक सुख में कमी को दर्शाती है। इसके अलावा द्वादश भाव जो शैया सुख का है या फिजिकल इंटीमेसी का है बिटवीन हस्बैंड एंड वाइफ, वहां पर भी शनि जैसे ग्रह की दृष्टि उसमें कमी लाती है, नीरसता लाती है। इसके अलावा कुल मिलाकर ये समय कार्य क्षेत्र में तरक्की करने का है, वहां फोकस ज्यादा बढ़ाने का है, मेहनत करने का है और पारिवारिक जीवन से थोड़े समय के लिए अगर दूरी बनने के योग दिखते हैं, अगर ऐसा अपने आप हो जाता है, आपकी कहीं पोस्टिंग बाहर हो जाती है या घर से थोड़ा दूर रहना पड़ता है, तो ये आपके लिए ज्यादा लाभकारी रहेगा। अब बात करते हैं वृषभ लग्न की। यदि आपका वृषभ लग्न है तो नवम भाव का स्वामी नवम भाव में वापस आ रहा है और वहां से वो आपके ग्यारहवें घर, तीसरे घर और छठे भाव को देखेगा। इसका क्या फल है? भाग्येश का भाग्य स्थान में आना ऑब्वियसली बहुत अच्छा प्रभाव देने वाला है वृषभ लग्न के जातकों को।
इसके साथ साथ कर्म भाव का स्वामी भी यही शनि बनता है जो लाभ भाव पर दृष्टि दे रहा है। मैं इस बात को ऐसे भी रख सकता हूँ कि भाग्य स्थान का स्वामी लाभ भाव को देख रहा है, या यूँ कहें कि कर्म भाव का स्वामी लाभ भाव को देख रहा है बली होकर, तो ये लाभ की वृद्धि दिखा रहा है, उन्नति होने के योगों को दर्शाता है। शनि नवम भाव में बैठकर यहाँ पर एक स्पेशल योग बना रहा है, ऑलमोस्ट सभी उपचय भावों पर उसका उसका कनेक्शन है। कैसे? उपचय भाव होते हैं तीन छह दस ग्यारह भाव। इन भावों से व्यक्ति के जीवन में प्रगति, उसकी प्रगति को देखा जाता है कि कितनी तरक्की वो करेगा, कितनी भूख उसमें है आगे बढ़ने की। यहाँ पर शनि ने तीसरे घर पर भी दृष्टि डाली, छठे घर पर भी दृष्टि डाली, दसवें का स्वामी वो स्वयं बना और ग्यारहवें घर को भी देख रहा है। इसका मतलब क्या है? जितनी मेहनत करेंगे उसका फायदा आपको देखने को मिलेगा, जितना भागा दौड़ी होगी उतना ही उसका लाभ मिलेगा। तो उसके लिए तैयार रहिए, आलस्य से मत आने दीजिएगा, आलस्य आपकी उन्नति को यहाँ पर आ, संकुचित कर देगी। तो बेहतर है कि जितना दिल खोल कर मेहनत करें उतना बेहतर परिणाम आप देख पाएंगे। कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में आपके फायदा होने के योग है, जीवन साथी से आपके तालमेल बढ़िया होते दिख रहे हैं इस कुंडली के अनुसार, और साथ ही साथ प्रॉपर्टी को लेकर भी अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। तो ये वृषभ लग्न वालों को इस गोचर का फायदा मिलेगा। अब बात करते हैं मिथुन लग्न की। मिथुन लग्न की कुंडली में शनि अष्टम भाव में आया है, वहां से वो दसवें घर, दूसरे भाव और आ, संतान भाव को देखेगा। इसका क्या प्रभाव होगा? भाग्येश यहाँ पर अष्टम भाव में आया है, लेकिन वो वहां पर स्वराशि का है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है, कोई भी ऐसा काम जो छोटा, सुनने में छोटा लगता हो, ऐसे कार्यों से आपको फायदा रहेगा। तो कोई भी काम करते वक्त उसको छोटा बड़ा ना समझे और कार्य में मेहनत करें, आपको उसका फायदा देखने को मिलेगा। ये स्वराशि का हुआ है, हमें ये नहीं भूलना चाहिए। यहाँ पर भाग्येश, इस वजह से जो रिसर्च वर्क में है, जो पीएचडी जिनकी सबमिट होनी है या किसी तरह के ऐसे काम में है जिसमें डीप जाना होता है, ज्योतिष है जैसे कि, तो उन कामों में विशेष लाभ होने के योग है इस समय। आप जैसे मैंने कहा, रिसर्च कर रहे जातकों को विशेष लाभ रहेगा। यदि कुंडली में शनि कुंभ राशि से बेहतर स्थान पर है, ये समझिएगा। थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कुंडली में जिस तरह आपके ग्रह बैठे हैं उसका प्रभाव भी गोचर पर पड़ता है। अब अगर आपकी पत्रिका में शनि किसी ऐसे भाव में है जहां से वो कुंभ राशि से या तो दृष्टि संबंध बना रहा है या कुंभ राशि से बेहतर स्थान में है एज कंपेयर टू मकर। उदाहरण के लिए मैं अगर यहाँ उदाहरण दूं आपको, मान लीजिए लगन में ही किसी का शनि बैठा है मिथुन लगन, तो कुंभ राशि से वो पंचम में गया और मकर राशि से वो छठे में गया, तो ज्यादा श्रेष्ठ फल वो कुंभ के देगा। इसका मतलब ये है कि अगर आपकी कुंडली में कुंभ राशि से शनि अच्छा बैठा है तो धन आगमन के योग बहुत अच्छे दिख रहे हैं, बहुत फायदा होता आपके लिए इस समय दिख रहा है। संतान प्राप्ति के योग है क्योंकि भाग्येश की दृष्टि पंचम भाव पर है, भाग्येश अष्टमेश होकर धन भाव को भी देख रहा है, तो उधार देने से बचे और टुकड़ों में पैसा आने के योग है आपके पास। यात्रा के योग है और संघर्षों में सफलता प्राप्त होगी, ये नजर आता है फिलहाल आपकी पत्रिका से। अब बात करते हैं कर्क लगन की। यदि आपका कर्क लगन है तो आपके सप्तम भाव में शनि का गोचर आया है और वहां से वो आपके भाग्य स्थान, आपके लग्न और आपके चौथे भाव को देख रहा है। जन्म कुंडली का सप्तम और लगन, सप्तम से सप्तम जिसे कहा जाता है, और काल पुरुष के सप्तम पर शनि का प्रभाव है, इसको समझना जरा। देखिए, वैवाहिक जीवन के लिए हम सप्तम भाव का विचार करते हैं। काल पुरुष से सप्तम भाव में तुला राशि आती है, वहां पर भी शनि की दृष्टि है और भावात भावम के अनुसार सप्तम से सप्तम भाव लग्न होता है। तीनों पर शनि का प्रभाव होना ये दिखाता है कि वैवाहिक जीवन बहुत अच्छा यहाँ पर नहीं दिख रहा है। थोड़ा ध्यान रखिएगा, तालमेल बिठाने की कोशिश कीजिएगा। अगर समस्याएं डेवलप हो रही हो तो उसके सॉल्यूशन की तरफ बढ़िएगा, चीजों को बढ़ाइएगा नहीं। आध्यात्मिक उन्नति के योग हैं इस समय। जितना आप स्पिरिचुअलिटी स्पिरिचुअलिटी की तरफ मूव करेंगे उसमें उस, उतना ही आपको फायदा होगा इस समय, क्योंकि शनि इस समय आपके लग्न को देख रहा है, शनि इस समय आपके भाग्य स्थान को देख रहा है। तो ऐसे में आध्यात्मिक उन्नति के योग बनते हैं। भाग्य में व्यवधान के भी संकेत है, क्योंकि इस कुंडली में शनि अष्टमाधिपति होता है और उसकी भाग्य स्थान पर दृष्टि आना इसका संकेत देती है। अगर आपकी पत्रिका में अगर आपकी पत्रिका में बृहस्पति लग्न में है, चौथे भाव में है, सप्तम में है या नवम में है, जहां जहां भी शनि का प्रभाव है, तो ये स्थिति थोड़ी और बढ़ी हुई आपको फील होगी। आर्थिक उन्नति के योग हैं और संतान से शुभ समाचार मिलने की संभावनाएं भी हैं। संतान की तरक्की, संतान जिनके नहीं हो रही है, प्रयास कर रहे हैं, उनके होने की संभावना इस समय देखी जा सकती है। अब बात करते हैं सिंह लग्न की। सिंह लग्न के लिए आपकी पत्रिका में छठे भाव में शनि का गोचर आया है, जो कि शुभ फलदायक है। इसके अलावा वो आपकी कुंडली में जितने बुरे घर हैं, छह आठ बारह, उनसे संबंध बना के बैठा है। ये शुभ समय का आगमन है। ये आपके रुके हुए काम, आपकी मेहनत के परिणाम देता हुआ नजर आ रहा है कि इस समय आपको उसका विशेष लाभ मिलेगा। जैसे मैंने कहा, यहाँ पर एक चीज और ध्यान दीजिएगा कि शनि कुंडली के बारहवें घर को देखता है, साथ ही साथ कालपुरुष की कुंडली के बारहवें भाव यानी मीन राशि पर भी दृष्टि बना रहा है। नींद में खलल पड़ सकता है, नींद प्रॉपर नहीं ली जाएगी, खर्चे अनवांटेड अनडिजायरेबल होंगे, इसकी संभावनाओं को ये प्रगाढ़ कर रहा है। प्रॉपर्टी और आय के लिए अत्यधिक शुभ योग है। पैसे का आगमन जैसे मैंने शुरू में कहा अच्छा होता दिख रहा है। साथ ही साथ प्रॉपर्टी परचेज करने की सोच रहे थे या एक्सपेंशन की सोच रहे थे बिजनेस में, तो उसके लिए आप आगे बढ़ सकते हैं। जीवन साथी के स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखें और आर्थिक उन्नति और संतान से शुभ समाचार के यहाँ भी योग है। जीवन साथी के स्वास्थ्य का विचार रखने के लिए इसलिए कहा गया क्योंकि सप्तमाधिपति छठे भाव में विराजित है, तो थोड़ा उनको परेशानी हो सकती है। और एक बात और मैं जैसे यहाँ बता रहा था कि कुंडली के 6, 8, 12 तीनों भावों पर कुंडली के छठे के मालिक का प्रभाव होना आपके शत्रु पक्ष को कमजोर कर रहा है। जो आपके खिलाफ खड़े होते हैं, जो कंपटीशन में आपके साथ पार्टिसिपेट कर रहे हैं, उनकी जिंदगी में परेशानियां बढ़ने वाली है इस समय। अब बात करते हैं कन्या राशि की, कन्या लगन की, क्षमा कीजिएगा, कन्या लगन के लिए पंचम भाव में शनि का गोचर आने वाला है। पंचमेश का पंचम में आना, वहां से वो सप्तम को देखेगा, लाभ भाव को देखेगा और धन भाव को देखेगा। इसका क्या अर्थ है? धन भाव और लाभ भाव दोनों पर पंचमेश शनि की दृष्टि होना ये दर्शाती है कि बुद्धिमत्ता से, बौद्धिक क्षमता से इस साल आप अपने कार्यों को उन्नति की ओर लेके जा रहे हैं, अपने पैसे का इजाफा करने वाले हैं अच्छी प्लानिंग के थ्रू। दूसरा, कुंडली के सप्तम भाव और कालपुरुष के सप्तम भाव दोनों पर शनि की दृष्टि वैवाहिक जीवन में परेशानियां और खलल डाल सकती है, इससे थोड़ा सावधान रहिएगा। ये पंचमेश न केवल पंचमेश है, ये छठे घर का भी स्वामी है और छठे भाव का स्वामी जब पंचम भाव में आता है तो कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए बेहद शुभ योग बनाता है, अगर वो वहां पर मित्र राशि या स्व, स्वराशि का हो। तो इस वजह से यहाँ पर यह भी कहा जा सकता है कि जो बच्चे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं, जो आगे बढ़ने के लिए प्रयास कर रहे हैं, अगर आप, आप मेहनत अपनी कंटिन्यूटी में रखते हैं तो इस समय उसका विशेष लाभ आपको मिल जाएगा। यात्रा और विदेश से संबंधित कार्य सुगमता से होंगे, आसानी से। अगर कोई वीजा के लिए आप ट्राई कर रहे थे या कहीं मूव करना था तो उस बारे में आप सोच सकते हैं। तो कन्या राशि के लिए, कन्या लगन के लिए क्षमा कीजिएगा, कुल मिला के ये बेहतर समय है। तुला लग्न की बात करते हैं। तुला राशि वालों के लिए ढैया जरूर है, लेकिन तुला लग्न वालों के लिए लाभकारी समय है। कैसे? तुला लग्न के लिए योग कारक होता है शनि, वो चौथे भाव में स्वराशि का होने जा रहा है, वहां से वो छठे भाव, कर्म स्थान और आपके लग्न को दिखेगा। तो योग कारक ग्रह की लग्न पर दृष्टि आना विशेष लाभकारी है, मान सम्मान मिलने के योग को ये दिखाता है। इसके अलावा चतुर्थ भाव और काल पुरुष के चौथे भाव पर शनि का प्रभाव है। देखिए, शनि चाहे जितना भी अच्छा क्यों ना हो, योग कारक क्यों ना हो, लेकिन है वो नीरस ग्रह, विरक्त ग्रह। ऐसे में उसकी दृष्टि या उसका प्रभाव कुंडली के चौथे घर और चौथे भाव, चौथे भाव और काल पुरुष के चौथे भाव पे आना परिवार से दूरी या पारिवारिक मामलों में आपका इन्वॉल्वमेंट कम होना दिखाता है। यहाँ पर अगर आप दोबारा ध्यान दें तो देखेंगे कि ये शनि दसवें घर को भी देखता है और काल पुरुष के दसवें घर में बैठा है।
आर्थिक उन्नति के लिए, मेहनत के लिए समय अच्छा है, पारिवारिक जीवन के लिए कुछ खास नहीं। दशम भाव और कालपुरुष के दोनों, जैसे मैंने कहा कि दोनों भावों पर शनि का प्रभाव कार्य क्षेत्र के लिए शुभ संकेत दे रहा है। धन और लाभ के लिए भी ये शुभ स्थिति को दर्शाता है, आर्थिक उन्नति के योग बनाता है, क्योंकि धन भाव से ये शनि तीसरे आया है और लाभ भाव से ये शनि छठे, तो आर्थिक उन्नति के योग है, सम्मान मिलने के योग है, लेकिन सेहत का जरूर ध्यान रखें। उसका कारण ये है कि शनि फिलहाल आपके लग्न को देख रहा है, राहु भी जब तक शनि यहाँ पर है लगभग कुछ समय तक तो मिथुन से आपके लगन को देखेगा, मिथुन राशि में राहु बैठा है तो वहां से आपके लगन को देखेगा। इस वजह से कह सकते हैं कि सेहत का ध्यान रखने की जरूरत आपको विशेष है। वृश्चिक लग्न की बात करते हैं। वृश्चिक लग्न में तीसरे भाव में क्रूर ग्रह का गोचर आया है, जो कि बेहद शुभ बताया जाता है। इसकी दृष्टि पंचम भाव पर है, नवम भाव पर है और व्यय स्थान पर है। कुंडली के दो त्रिकोण पर अकारक शनि की दृष्टि आना ये दर्शाती है कि संतान और भविष्य और भूत से जुड़ी चिंताएं आपको लगी रहेगी, वर्तमान आपका अच्छा रहेगा। इस बात को समझिएगा कि अभी आपको जो मिल रहा है उसकी खुशी नहीं होगी, आपको आगे का, आगे की चिंता सताएगी और जो पीछे जिन लोगों के पैसे देने हैं या जिन लोगों के आ, के साथ आपकी घृणा चलती आई है या किसी तरह के कटु संबंध है, वो कहीं ना कहीं दिमाग में परेशानियां, व्यवधान बनाए रखेंगे। आत्मसम्मान और सेहत के लिए विशेष शुभ, शुभ समय है। इस समय जितना अपनी सेहत का ध्यान रखें, मतलब बेहतर से और बेहतर की तरफ जाने का प्रयास करें, तो प्रकृति आपका साथ देगी। नींद की कमी के योग आपकी कुंडली में दिखते हैं, क्योंकि बारहवें घर पर शनि की दृष्टि है और कालपुरुष की बारहवीं राशि मीन राशि पर भी शनि की दृष्टि आ रही है। कार्यक्षेत्र से जुड़ी यात्राओं के योगों को नकारा नहीं जा सकता और करना जरूरी है। जितना ज्यादा आप अपने कार्यक्षेत्र के लिए घर से दूर जाएंगे उतना बेहतर रहेगा। बदलाव के भी योग है कार्यक्षेत्र में। अगर आप काफी दिनों से, महीनों से या सालों से वेट कर रहे थे जॉब बदलने का, चेंज करने का, तो इस समय आप उसके बारे में सोच सकते हैं। शनि वहां पर अनुकूल परिणाम दे रहा है। अब बात करते हैं धनु लग्न की। धनु लग्न के लिए धनाधिपति धन भाव में आया है, उसकी दृष्टि चौथे घर पर है और अष्टम भाव पर है और आपके लाभ स्थान पर है। ऐसे में क्या होगा, धनाधिपति यदि धन भाव में आया है और लाभ भाव को देख रहा है तो भाई साहब पैसे तो आने हैं। आर्थिक स्थिति आपकी जो पिछले कुछ सालों से कष्टदायी चल रही थी, वो कष्ट अब थोड़े कम होते नजर आ रहे हैं जैसे ही शनि मकर में मूव करेगा उसके बाद। विरक्ति का कारक है शनि, हम ये नहीं भूल सकते। और परिवार के दोनों भाव, परिवार को हम नॉर्मली दूसरे या चौथे भाव से देखते हैं, कुटुंब का एक से विचार एक भाव से किया जाता है, परिवार का दूसरे भाव से। तो इन दोनों पर शनि की दृष्टि यहाँ पर भी दिखा रही है कि कार्यक्षेत्र के लिए शुभ और पारिवारिक जीवन के लिए कोई विशेष लाभकारी समय नहीं है।
आध्यात्म में उन्नति के योग है, भाग्योन्नति के योग हैं, वहां पर उन्नति की संभावनाएं पूरी प्रबल है। इस समय जो आप निर्णय लेंगे, नए कार्यों का जितना आरंभ करेंगे, उनका अच्छा फल आपको आने वाले आने वाले वर्षों में अवश्य मिलेगा। तो इस बात का ध्यान रखें और एक नई पारी की शुरुआत के लिए तैयार हो जाएं। आर्थिक दृष्टिकोण से ये समय आपके लिए बेहद लाभकारी है। मकर लग्न की बात करते हैं, इनके लिए तो लग्नाधिपति ही लगन में आ रहे हैं, जो कि बहुत ही शुभ योग है। लग्नेश का लग्न में गोचर मान सम्मान की प्राप्ति, आपका रसूख बढ़ेगा, आपकी वैल्यू बढ़ेगी सोसाइटी में, लोग आपको सीरियसली आपके बारे में विचार करेंगे, जो कि लाभकारी समय है। इसके अलावा आपकी आपके लग्नेश की दृष्टि पराक्रम भाव और कार्यस्थान दोनों पर है। जब इन दोनों पर दृष्टि आती है तो व्यक्ति रिस्क लेते हुए आगे बढ़ता है और उस रिस्क का एडवांटेज भी उसको देखने को मिलता है। आर्थिक उन्नति के योग है, आत्मविश्वास की वृद्धि की संभावनाएं पूरी पूरी बनी हुई है। रुके हुए कार्य आपके पूरे होंगे, जिन कामों में परेशानियां आ रही थी वो काम अब आपके आसानी से पूरे होंगे। ये भी कहूंगा कि अगर आप संघर्ष में या किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में पार्टिसिपेट कर रहे थे या आप लॉयर हैं या आप डॉक्टर्स हैं तो आपके लिए बेहतर समय आ रहा है। पितृपक्ष से संबंधों में खटास आ सकती है, इस बात का ध्यान रखिएगा। यहाँ पितृपक्ष आपके चाचा ताऊ, ये जो इस तरह का परिवार है, उनके साथ थोड़ा बनाकर चलने की कोशिश कीजिएगा। इस समय आपकी परीक्षा हो सकती है कि उनसे कैसे मधुर संबंध आगे रखे जाएं। संतान और विवाह के लिए भी ये शुभ समय है, तो जिनकी शादियां नहीं हुई है या जो संतान प्राप्ति के लिए सोच रहे हैं, इस समय का सदुपयोग करें। भगवान ने चाहा तो आपको एक अच्छे जीवन साथी की प्राप्ति होगी, अगर आपकी पत्रिका में उसके योग है तो। अब बात करते हैं कुंभ लग्न की। कुंभ लग्न में लग्नाधिपति शनि अपनी राशि का हुआ है, लेकिन बारहवें घर में। आ, उसकी तीन दृष्टियां होती है शनि की, एक धन भाव पर आ रही है, एक छठे घर पर आ रही है, एक भाग्य स्थान पर आ रही है। देखिए, लग्नेश का बारहवें भाव में स्वराशि का होना एक विशेष योग बनाता है। नॉर्मली लोग कहते हैं कि लग्नेश बारहवें जा रहा है तो नुकसान देगा, और वो गलत भी नहीं कहते हैं। बारहवें में इसका जाना लग्नेश का बुरा ही होता है अधिकतर, लेकिन अगर वो वहां स्वराशि का हो जाए तो ये दिखता है कि विदेश से मुझे लाभ होगा। तो जो भी कार्य आप, जो भी व्यक्ति है जो मल्टीनेशनल कंपनीज में काम कर रहे हैं या विदेश का कोई उत्पाद वो खरीद रहे हैं या विदेश में बेच रहे हैं, तो उन कार्य, उन लोगों के कार्य क्षेत्र में उन्नति के योग हैं। लग्नेश यहाँ पर भाग्य स्थान को देख रहा है, धन स्थान को देख रहा है, जो कि ये दिखाता है कि आप अपने भाग्य को और बेहतर करने के लिए प्रयास करेंगे इस समय में और उसका लाभ आपको अवश्य मिलेगा। आर्थिक दृष्टिकोण से भी ये समय बेहतर हो रहा है, या यूं कहूं कि लग्नेश की धन भाव पर दृष्टि, आप अपने पैसों को लेकर थोड़े ज्यादा सतर्क हो जाएंगे और ध्यान से खर्च करेंगे। खर्चों के भी योग इसमें बने हुए हैं, इस बारे को, इस बात को भी ध्यान रखिएगा। छठे भाव पर शनि की दृष्टि संघर्षों में उन्नति के योग को दिखाती है। जीवन साथी के लिए समय विशेष लाभकारी है।
रुके हुए काम आपके भी बनेंगे क्योंकि भाग्य स्थान पे लग्नेश की दृष्टि आ रही है। संतान पक्ष का ध्यान रखें और नींद पूरी लेने का प्रयास करें। जितना बेहतर नींद आप लेंगे उतनी उन्नति के योग है। शारीरिक क्या कहूँ, स्वास्थ्य के लिए भी जरूरी है कि आप प्रॉपर नींद लें। इसके अलावा यदि आप अपने जन्म स्थान से दूर हैं, जैसा मैंने कहा विदेश में वास कर रहे हैं या मल्टीनेशनल कंपनी से जुड़ा काम कर रहे हैं, तो उसका लाभ आपको अवश्य मिलेगा। अब बात करते हैं आखिरी लग्न यानी मीन लग्न। मीन लगन के लिए लाभ भाव में शनि आया है। लाभेश लाभ भाव में आना और उसका लगन पर, पंचम भाव पर और अष्टम भाव पर दृष्टि आना कुल मिलाकर एक सामान्य से कुछ बेहतर स्थिति को दिखाती है। लाभेश की लगन पर दृष्टि होना यानी कि आप में वो अग्नि को प्रज्वलित करेगी कि आओ चलो पैसे कमाते हैं। यहाँ पर शनि का आपकी कुंडली में पणफर भावों से संबंध है। ये बड़ा एक इंटरेस्टिंग पॉइंट है। पणफर भाव क्या होते हैं? केंद्र आप सबने सुना होगा, एक चार सात दस को केंद्र कहा जाता है। इन केंद्र भावों से अगले भावों को यानी दो पांच आठ ग्यारह भावों को पणफर भाव कहा जाता है। मीन लगन के लिए शनि पणफर भाव में आया है, ग्यारहवां घर पणफर भाव है। इसके अलावा वो पंचम और अष्टम पर दृष्टि डाल रहा है। दो पांच आठ ग्यारह में से पांच आठ ग्यारह पर शनि का प्रभाव है कि ये दिखा रहा है कि भाई इस समय जो आप निर्णय लेंगे, इस समय आप बीज बोएंगे और जिसके, जिसका वृक्ष लगकर आपको फल की प्राप्ति आने वाले वर्षों में हो। ध्यान रखिएगा इस बारे में। लग्नेश की लाभेश से युति भी होगी इस साल, कुछ महीनों के लिए ही सही। आपको पता हो आजकल गुरु धनु राशि में गोचर कर रहे हैं, जो तीन महीने के लिए आपके मकर राशि में आएंगे और शनि से युति करेंगे। वहां पर मेरा सुझाव आपको ये रहेगा, उस अवधि में प्रयास कीजिएगा कि ज्यादा लालच में आके जो स्थिति अभी बनी हुई है, जो बेहतर स्थिति अभी है, उसको और बेहतर करने के चक्कर में नुकसान ना करें। मेरी बात समझिएगा, उस समय ज्यादा प्लानिंग, ओवर कॉन्फिडेंस आपको आपके लुटिया डुबो सकता है, तो उसका ध्यान रखना जरूरी है। संघर्षों में सफलता मिलने के योग हैं मीन लग्न वालों जातकों के लिए। अगर आप प्रॉपर्टी बेचना चाहते हैं और नहीं बिक रही थी किसी कारण, किन्हीं कारणों से, तो इस साल आपको अच्छे खरीदार मिल जाएंगे, इस बारे में ध्यान रखिएगा। आर्थिक स्थिति पहले से बेहतर होती दिख रही है, पैसा आता दिख रहा है आपके पास, और वैवाहिक जीवन में नीरसता आने के योग यहाँ पर भी बने हुए हैं। यहाँ पर भी ये दिखता है कि पर्सनल लाइफ बहुत ज्यादा खुशनुमा नहीं रहेगी, आध्यात्मिक उन्नति के योग आपके लिए बने रहेंगे। तो देखिए, ये मीन लग्न तक के फल थे। मैंने आज आपके सामने बारह राशियां और बारह लग्नों के बारे में बात की। यहाँ पर ये प्रश्न उठ सकता है कि भाई आ, मेरी राशि के हिसाब से तो आपने शुभ बताया है पर मेरे लग्न के हिसाब से अशुभ बताया है। तो ध्यान रखिएगा, अगर आपकी लग्न और राशि में से जिसका भी स्वामी ज्यादा बली है आपको उस तरह के फल अधिक मिलेंगे। दूसरा, देखिए हमारी जिंदगी बहुत कॉम्प्लेक्स है, एक ही व्यक्ति को कई तरह के फल एक ही समय पर मिल सकते हैं। संतान की तरफ से खूब अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है, उसी दिन ऑफिस में बॉस से डांट पड़ सकती है। वैवाहिक जीवन अच्छा चल सकता है पर उसी दिन आपका पर्स चोरी हो सकता है। तो ये कहना कि अरे ये तो अच्छे फल बताए थे और ये बुरे बता दिए, अब मेरा क्या होगा, ये दोनों साथ-साथ चल सकते हैं। हमारी जिंदगी इतनी, क्या बोलूं मैं, मल्टी डायमेंशनल है, इतने सारे रंग है इसमें कि एक ही वक्त पर कई घटनाएं साथ घटित हो सकती हैं। होता यह है कि जो बुरी घटना घटित होती है उस पर हमारा ध्यान बहुत जल्दी चला जाता है और जो अच्छी घटना घटित होती है उसको हम ज़्यादा ध्यान नहीं देते हैं। तो दोनों तरफ ध्यान बनाए रखिएगा। अगले वीडियो में हम नक्षत्र के आधार पर बात करेंगे और बेहद खास होने वाला है अगला वीडियो। यदि आप लोगों को आपके नक्षत्र के बारे में नहीं पता तो ज़रूर पता करिए सॉफ्टवेयर के थ्रू या जहां से भी पूछ सकते हैं कि आपका नक्षत्र क्या है। अगले वीडियो में हम उसके बारे में बताएंगे कि आने वाला समय शनि के मकर राशि में जाने के बाद आपके लिए किस तरह का फल लाया है। ये वीडियो यदि आपको अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करना ना भूलें। आपके लाइक हमें प्रोत्साहित करते हैं और बेहतर कार्य करने के लिए। ज्योतिष संबंधित और सामग्री के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में शनि के नक्षत्रों के आधार पर फल के साथ। जय श्री राम।